हेलो दोस्तों सोगत है अपका हिंदी कॉमिक वर्ड में और इस एपसोड में हम देखेंगे ओल्ड मैं लोगन का वेराम सिंब्यॉर्ड के साथ मर्ज होना तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो सबसे पहले हम देखते हैं वेस्ट लैंड में चाहपर एक आदमी बुरी तरह से ओल्ड में लोगन को मार रहा था और वो कह रहा था तुमने मुझे इस सबसे दूर रखा इस पर लोगन कहता है नहीं मैंने ऐसा नहीं किया लेकिन वो आदमी उसे मारते हुए कहता है चुप र लेकिन यहाँ पर ओल्ड में लोगन उस आदमी से भीक माग रहा था और कह रहा था कि बेटा मुझे छोड़कर मत जाओ लेकिन वो आदमी वहां से चला जाता है यहाँ पर एक मोटेल में लोगन हमें पढ़ा हुआ देखता है लेकिन तब वहाँ पर आर्चैंगल आ जाता ह और उसे पूकारते हो spiral और उसे ट्रकों डालकर वो उसे य отно ले जाने लगता है जिसपर लोगन पूछते हैं कि ट्रक चीज़ को 70 साल बीट चुके है, मैंने उसे भोला भी दिया है, मैंने मैंचन भोला दिया है, रेड्सकल और हलक के बाद मैं सब कुछ भूल चुका हूँ और जिन्दगी में आगे बढ़ चुका हूँ, आगे इतना सुनते ही आर्चांगल कहता है, तुम्हारे फैमिली मुझे मुझे पता है, और मैंने सुना भी कि तुम्हारा healing factor जा चुका है, और अब तुम लगबग कुछी दिनों के महमान बचे हो मरने के लिए, जिस पर लोगन कहता है, अपने jokes बंद करो, और मुझे ये बताओ कि हम जा कहा पर रहे है, जिस पर वो कहता है, जब रेड्सकल इव कोप भरती की जा रही है, नए X-Mans तयार किये जा रहे है, और इसलिए मैं तुम्हें वहाँ पर ले जा रहा हूँ, जिस पर लोगन कहता है, मुझे उससे कुछ में मतलब नहीं है, एक्समैन बहले ही old हो या फिर new, मुझे उनसे कोई भी लेना देना नहीं है, जिस पर आर् तबम देखता है कि वो जैवेरी मैंशन जो कि वेस्टेस्टर में है, तो कि X-Mans का स्कूल माना जाता था, वो दोनों ही उस घर के सामने थे, चापर लोगन उसे देखते ही कहता है, मैं यहाँ पर नहीं आना चाता था, और वो खुद से कहता है, रेट स्कल के बाद जो इस पर आरचांगल कहता है, वो अभी डेंजर रूम में ट्रेनिंग कर रहा होगा, और इतना सुने के बाद लोगन सोच रहा था, वो लोग यही पर मरे थे मेरे सामने, मुझे यहाँ से जल जल निकलना होगा, वरना ऐसा लग रहा है कि वो लोग अभी भी मुझे देख रह और सारे बिलेट्स उसकी सरज में दसने के बाद लोगन बेवोश हुचाता है, और जब उसकी आके खुलती है, तब वो अपने सामने देखता है अपने बेटे, यहने कि Bruce Bennett Jr. को, Spider B. और Blue Air चैंगल को, जो कि कुछ तरह पहले ही अपने प्रोजेक्टर नेकलेस के जरीए आर दिया, तो कि मेरे रियल पापा थे, तब मैंने घर जाने का फैसला लिया, और मैंने तुम्हें वही चोड़कर अपनी घर की तालाश में निकल गया, अपनी डिस्कवरी की तालाश में, तुमने मेरी फैमिली, मेरा अमपायर मुझसे चीन लिया, जिस पर लोगन कहता है, व कि उसके पास्ट कोस ढूनने की थी, वो उसे मेरे धरवाजे तक ले आई, और हम दोनों ही एक कॉमन इंटरस्ट शेर करते हैं तुम्हें मारने के लिए, इसी वज़े से हम दोनों एक साथ है, और रही वैरन की बात तो उसके पास अपना खुद का एक रिजन है तुम्हें म मार दिया था, यहापर उसकी तरफ बढ़ते हुए स्पाडर भी कहती है, तुमने काफी सारे एनिमेज बाने लिये है लोगन, और वो आगे अपने पिता यहने के हौकाई के बारे में बोलते हुए कहती है, तुम और मेरा बाप एक जैसे ही थे, तुम डोनों नहीं, कुछ अच्छे काम नहीं किये अपनी जिंदगी में, इस पर लोगन कहता है, क्लिंट तुमें सिर्फ और सिर्फ अपने घर पर रखना चाहता था, वो तुम से प्यार करता था ऐसली, इस पर वो कहती है, हौकाई सिर्फ एक ओल्ड और वास्ट अप था, लेकिन वो मेरा बाप कभ अनस्टॉपेबल, तुमें क्या लगता है, कि ये जिनियस फिंग सिर्फ तुमी ने पहली बार सोची है, ऐसे कितने ही थे जिसने मेरे क्लोन आरमी बनाने की कोशिच की, और लोगन उसे आगे कहता है, कि मैंने तुमें बढ़ा किया, इस पर हल कहता है, तुमने मुझे बढ बैक मार्क मेरे रेपिटिशन पर लगा दिया था, और उसके बाद मैंने रिसॉर्सेस कलेट करने की कोशिच की, क्योंकि तुम तक रिकवर हो सके, लेकिन उसे डूटते हुए मुझे कुछ और ही मिल गया, और वो वैरन से कहती है, कि दोर ओपन करो, और तभी वहाँ पर ए लेकिन मेरे पहले तुम उसे देखो की डारलिंग, और उसी वेप्स को एक जटका देते हुए, वो स्पाइडर बी को उस T-rex की मुझे मुझे डाल देता है, और ती-rex एक पल नाग आवाते हुए, वो स्पाइडर बी को खा लेता है, यहाँ पर उसे देखते हुए हल्क और आर्टेंगल दोनों ही सदमे में आ जाते है, और वो ती-rex आगे बढ़ता है, लोगन की तरफ, यहाँ पर उसकी तरफ बढ़ते हुए वो कहता है, तो चल है, आखिरकार इसे खदमी कर देते है, और तभी वो उसके मुँ में चला जाता है, यहाँ पर इसना देखकर हल्क खुश होते हुए कहता है, तो आखिरकार वो हो चुका है, जिस पर आर्टेंगल उसे समझाता है, कि तुम्हें नहीं लागता कि हमें ये शोर कर लेना चाहि ये क्लोन्स बनाएंगे, और कुछ दिनों बाद हम बिल्डिंग ब्लक्स बनाकर एक परफेक्ट वेपन बिल्ड करेंगे, तभी हम देखते है कि उस टीरेक्स का सारा सिंब्योट उसके मुँ में अंदर जा रहा था, और देरे देरे करके वो टीरेक्स एक आम टीरेक्स बन और उसी टीरेक्स को चीरतावा भार आता है, वेनम सिंब्योट के साथ मर्ज हो चुका और वो कहता है ये पावर, ये पावर और ऐसी पावर मैंने कभी भी फील नहीं की है, कभी भी नहीं, इस पर वेनम कहता है अब मैं तुम्हारे साथ हो लोगन, और अब हम इन सभी को मा पार देंगे, और उसे देखते ही, हल्क से आरचांगल कहता है, कि उसका हीलिंग फैक्टर तो जा चुका है, लेकिन सिंब्योट ने उसे सेंस कर लिया, और वो उसके साथ क्यूज हो चुका है, यहाँ पर लोगन अपने पूरे रेज में था, जो कि कह रहा था, तुम वीख लोगन मरा है या नही और वो उसे प्वेकते होई कहता है, तो आप तुमारा चांस है, और आरचांगल आगे बढ़के, लोगन को मारने की कोशिश करता है, यहाँ पर लोगन कहता है,olla तुम सिएर हो, कि तुम अपने बच्चे हैंपशना चाते हो, यहाँ पर आरचांगल उसे कहता है तुमने एक real winner को raise कर दिया लोगन और अपने सारे blood wings उसे पर मारते होए कहता है और तुमने अपने साथ साथी दुसरे के बच्चे भी मारने में काफी तरक्या हसिल कर ली है तुमने खुद के बच्चे के साथी दुसरे बच्चो को भी अपने old age में मार दिया है तुमने मेरे friends को मार दिया लोगन तुमने उन सभी बच्चो को मार दिया जिस पर लोगन कहता है नहीं वो में नहीं था इस पर आर्चेंगल उससे कहता है तुम जूट बोल रहे हो और उसकी तरफ बढ़ कर उसे मारने लगता है और आकर अपने बच्चे भी ब्लेड विंक्स उस पर मारते होए वो कहता है तुम हमेशासे एक killer ही थे और तुम इनोसन्स लाइव ले करीब यहां तक पहुँचे हो और वेनम सिंब्योट उसके सारे ब्लेड्स हवा में ही रोक लेता है जिस पर लोगन कहता है ब्लेड्स मुझे चूँ नहीं पा रहे है मैं इन्विंसिबल हूँ जिस पर वेनम कहता है हाँ और यहाँ पर कोई भी इनोसन यानि के ब्रूस अरश को फकड़ लेता है और कहता है चुम्हें मुझे बाब पाओके शुनियर म Which मारकर उसके बाद सकता है और उसे पकरते होए हल कहता है तुमने मेरे बाप को मार दिया लोगन तुमने मुझसे पूरी जिन्दगी जूट बोला है इस पर लोगन कहता है मैंने तुमसे पूरी जिन्दगी जूट बोला क्योंकि मैं नहीं चाता था कि तुम्हारा फादर की जैसे ही तुम बन जाओ उस पर वो कहता है कि मुझे पता था कि मेरे फादर क्या थे और अब मैं वो फिनिश करूँगा जो मैंने स्टार्ट किया है और वो उसे पंच मारने ही वाला था कि तभी वेनम सिंब्याट उसका पंच पकरते हुए कहता है इसकी स्टेंथ तो काफी अच्छी है लेकिन वो हमसे मैच नहीं कर सकता और यापर लोगन उसे कहता है तुम सही कह रहे हो बुरूस की अब एंड करने का वक्त आ चुका है और उसे मारते हुए वो कहता है तुमारा बाप मेरा बहुत ही अच्छा दोस्त था और मैं तुम्हें यापर इसलिए ले आया क्योंकि मैं चीज़से अच्छी करना चाहता था और मुझे अभी लगता है कि रिवेंज डेथ एक वर्थ डेथ होगी तुमारे लिए जुनियर और वेनम यापर कह रहा था कि उसे मार दो लेकिन वो अपने बेटी की तरफ दिखते हुए कहता है नहीं मैं उसे नहीं मार सकता भली उसने मेरे साथ कुछ भी किया हो लेकिन वो मेरा बेटा है रूस में तुम्हे नहीं मार सकता और वो आगे कहता है कि मैंने तुम्हें इस सबसे इसलिए अंजान रखा क्योंकि मैं तुमसे प्यार करता था लेकिन वो आकरेशब के बाता इससे पहले ही वो उस युनिवस में टेलिपोर्ट हो जाता है जहाँ पर लड़ाई चल रही थी और उसके सामने खड़ावा कैप्टन अमेरिका कहता है यह बहुत ही अच्छी बात है सोल्जर लेकिन अब अपने पेरों पर खड़े हो और वार को जोइन करने के लिए तयार हो जाओ और इसी ही साथ यह वीडियो यह पर खत्म होता है ताब मुझे कमेंट करके बताए कि आप कोई वीडियो कैसा लगा साथी साथ अगर आप कोई वीडियो पसंद आए तो इसे शेयर करें अपने दोस्तों के साथ तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू फ्रेंड्स, एंच्योड़े लाइफ, हैन्यवाद और चैक्यूड़े